नमस्कार, आप देख रहे हैं live India Har Pal. मैं हूं आपके साथ रेखा मिश्रा। नेपाल में हो रही लगातार बारिश से गंडक नदी उफान पर है। नदी की तेज धारा से कई इलाकों में तेजी से कटाव हो रहा है और खेतों में पानी भर गया है। बिहार यूपी सीमा पर स्थित ठकराहा में एक बार फिर गंडक नदी ने रौद्र रूप धारण कर लिया है और मोतीपुर पंचायत के हरख टोला गांव में तेजी के साथ कटाव हो रहा है। आलम यह है कि कई एकड़ जमीन नदी में विलीन हो गया है और गंडक नदी गांव व सड़कों के करीब आ गई है। लिहाजा डरे सहमे ग्रामीण प्रदर्शन कर जल संसाधन विभाग व प्रशासन से जल्द से जल्द बचाव कार्य शुरू करने की मांग कर रहे हैं। दरअसल नेपाल से निकलने वाली गंडक नदी का दो दिन पहले तराई क्षेत्र में हुई भारी बारिश के कारण एकाएक जलस्तर बढ़ गया। वाल्मीकि नगर के गंडक बराज से भी नदी में दो लाख नौ हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया, जिससे बाढ़ का पानी दियारा के निचले इलाके में तबाही मचा रहा है। बताया जा रहा है कि किसानों के सैकड़ों एकड़ खेतों में लगी गन्ना और धान की फसलें भी कटकर नदी में तेजी से विलीन हो रही है। मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना से बनी सड़क तक नदी की तेज धारा पहुंच गई है, जो लगातार कटाव कर रही है। ग्रामीणों के मुताबिक मुख्य सड़क से महज पाँच व दस मीटर की दूरी पर पहुंची नदी के कटाव को लेकर लोग दहशत में आ गए हैं, क्योंकि बीती रात में 20 मीटर तक कटाव करते हुए नदी गांव व सड़क के समीप पहुंची है, लिहाजा भगदड़ मची हुई है।
समस्या रहे रात भर कटाव भइल बा एइजा। अब कटाव होते होते पाँच मीटर सड़क और रोड बचल बा।
बीस मीटर बीस मीटर
आ इ कट जाता तो हमरा गांव के ऊपर समस्या चौंप जाई जे ए बगल ना आदमी आई ना ओ बगल जाई। एइजा कौनो साधन नइखे। ए बेरा तक ले केहू अधिकारी एइजा अभी ना आई जे का समस्या बा। ए समस्या का अधिकारी आई तबे जाके हल होई। हैं अब हमनी के गांव वाला चिल्लाते बानी सन।
ना मुखिया सरपंच के
रात में आदमी जागल बा देखले बा तो हमनी के आदमी निहाथा खाली आधा में आदमी का कर सकता है विषय में। बीस
बीस मीटर
बीस मीटर दूरी रहल ह आ पाँच मीटर दूरी पा के रात से नदी बहतिया। आ ए बेरा सामने भी अड़ा बेरा फाटल बाटे तो एकर कौनो कौनो सीमा नहीं है।
पहले पाँच मीटर
एक घंटा में कट जाए चाहे दू घंटा चाहे रात में तो क्लियर रोड कट जाई।
ऐसा ही भाई रोड पर नदी भिराई हो गइल बा। आ कौन ठीक नहीं एक दू घंटा में रोड पर पूरा कट जाई पार हो जाई। एक घंटा में इतना काट दल तो दूसर का ये दू घंटा में पूरा रोड समाप्त हो गया बा।
तो मेरे साथ इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए live India Har Pal. नमस्कार।